अस्सलाम वालेकुम students, welcome to bio with Aneela. Class tenth का टॉपिक जो मेरी इस वीडियो में डिस्कस करने लगे वो Parathyroid Gland है। बेसिकली बेटा मेरी लास्ट वीडियोस तक हम लोग ग्लैंड्स को डिस्कस करें जो कि एंडोक्राइन सिस्टम का ह्यूमन बॉडी का जो है वो हिस्सा है। हम लोगों ने पिट्यूटरी ग्लैंड और थायराइड ग्लैंड जो वो डिस्कस कर लिया हुआ है। आज का जो हमारा टॉपिक है Parathyroid Gland, स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैराथायरॉयड, पैराथायरॉयड नाम ही क्या इंडिकेट कर रहा है कि ये वो ग्लैंड है जो कि थायराइड ग्लैंड से कहीं ना कहीं रिलेटेड है। और थायराइड ग्लैंड जो था वो हमें पढ़ चुके हुए हैं कि ह्यूमन बॉडी में जो नेक का पोर्शन होता है, जो लेरिंग्स होता है, जो वॉइस बॉक्स होता है, वहाँ पर जो होता है वो प्रेजेंट होता है, जिसकी बटरफ्लाई लाइक शेप थी। ठीक है, अगर हम ड्रॉ करें मिसाल के तौर पर ये लेरिंग्स है तो लेरिंग्स के ऊपर एक बटरफ्लाई लाइक शेप जो था वो स्ट्रक्चर था, इसको हम लोगों ने नाम दे दिया था, था थायराइड ग्लैंड का। तो बेट-, बेसिकली बेटा अगर इसकी ये एंटीरियर साइड है तो यहाँ पर पोस्टीरियर साइड पे, एंटीरियर का मतलब होता है ऊपर वाली साइड, पोस्टीरियर जो होता है वो थोड़ा सा नीचे वाली साइड को कहा जाता है, एंटीरियर ऊपर और, अ, पोस्टीरियर जो होता है वो थोड़ा सा बैक साइड या नीचे वाली साइड को कहा जाता है। तो हमारे पास पोस्टीरियर साइड पे चार जो है वो Parathyroid Gland जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। पैराथायरॉयड, थायराइड ग्लैंड से क्योंकि इनका रिलेटेड है इस वजह से इनको कहा जाता है पैराथायरॉयड। जो है चार छोटे छोटे से Parathyroid Gland जो है वो प्रेजेंट होते हैं थायराइड ग्लैंड की पोस्टीरियर साइड पे, और ये थायराइड ग्लैंड है। ठीक है जी। और हमारे पास क्या है कि Parathyroid Gland जो Hormone प्रोड्यूस कर रहा है, बहुत ही आसान है इसका नाम। जैसे थायराइड ग्लैंड का नाम जो था वो Hormone उसका थायरॉक्सिन था, नाम से मिलता जुलता। जो Hormone होता है वो अपने ग्लैंड से मिलता जुलता उसका नाम होता है। तो जो Parathyroid Gland है इसका जो Hormone है उसका नाम पैराथॉर्मोन है। क्या कहा जाता है? Parathormone. Parathormone is a hormone that is secreted by parathyroid gland. ठीक है जी। और पैराथॉर्मोन ब्लड में कैल्शियम के लेवल को क्या करता है, बढ़ाता है बेसिकली। ठीक है बच्चों, मेरी लास्ट वीडियो तक आप लोग देख भी सकते हो, जब हम लोगों ने थायराइड ग्लैंड डिस्कस किया था तो उसमें हम लोगों ने कैल्सीटोनिन पढ़ा था। कैल्सीटोनिन जो होता है वो क्या करता है, वो Hormone था जो कि ब्लड में कैल्शियम के लेवल को कम कर रहा था। ब्लड में कैल्शियम के लेवल को कैसे कम कर रहा था कि ब्लड की कैल्शियम को बोन्स में डिपॉजिट कर रहा था। जबकि जो पैराथॉर्मोन है ये ब्लड में कैल्शियम के लेवल को इंक्रीज़ कर रहा होता है। The basic function of parathormone is to increase the level of calcium in blood. ये ब्लड के अंदर कैल्शियम के लेवल को इंक्रीज़ कर रहा होता है। इसी वजह से बेटा ये जो पैराथॉर्मोन और कैल्सीटोनिन है, पैराथॉर्मोन और जो कैल्सीटोनिन है, कैल्सीटोनिन जो है ये वो Hormone है जो कि थायराइड ग्लैंड जो था वो सिक्रीट कर रहा था। ये क्या कर रहा था, ये डिक्रीज़ कर रहा था कैल्शियम के लेवल को। ठीक है जी।
Parathormone जो, सॉरी, कैल्सिटोनिन जो था वो कैल्शियम के लेवल को डिक्रीज़ कर रहा था, खून के अंदर से कैल्शियम को लेके हड्डियों में डिपॉजिट कर रहा था तो कम कर रहा था। पैराथॉर्मोन ब्लड में कैल्शियम के लेवल को बढ़ा रहा है, मतलब नॉर्मल कर रहा है कि ऐसा ना हो कि कैल्सीटोनिन की वजह से कैल्शियम के खून में बहुत ज़्यादा कमी हो जाए। तो इस वजह से बेसिकली बेटा ये दोनों हार्मोन्स एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है कि अगर एक कैल्शियम के लेवल को बढ़ा रहा है तो दूसरा जो होता है वो कैल्शियम के लेवल को कंट्रोल कर रहा है या नॉर्मलाइज कर रहा है या वापस डिक्रीज़ कर रहा है। ठीक है जी, ओके। हर Hormone की ज़्यादती या कमी नुकसानदेह है। तो अगर Parathyroid Hormone बॉडी में ज़्यादा इंक्रीज़ होगा तो क्या होता है, और अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाएगी तो क्या होता है। बेसिकली बेटा जिस टाइम पे हमारे पास Parathyroid Hormone की जो होती है वो ब्लड में एक्सेस हो जाती है, ज़्यादती हो जाती है। एक्सेस का मतलब होता है ज़्यादा हो जाना। ब्लड में पहले ही कैल्शियम के लेवल को ये बढ़ा रहा है, तो अगर Parathyroid Hormone ज़्यादा सिक्रीट होगा तो खून के अंदर ज़्यादा कैल्शियम जाएगा। अब वो खून के अंदर ज़्यादा कैल्शियम कहाँ से आएगा? आपके जिस्म में कैल्शियम कहाँ मौजूद है? आपकी हड्डियों में और आपके दांतों में। बोन्स और teeth, your bones and basically teeth are made up of calcium ना, कैल्शियम एंड फास्फोरस। तो हमारे पास क्या होता है कि Parathyroid Hormone की ज़्यादती की वजह से जो बोन्स का कैल्शियम है वो आहिस्ता आहिस्ता किस में जाना शुरू हो जाएगा, ब्लड में जाना शुरू हो जाएगा। मैं अपने स्टूडेंट्स को बड़ी अच्छी एग्जांपल देती हूँ। ऐसे हड्डियाँ खुरना शुरू हो जाती हैं, जैसे आप एक चौक ले लो जो स्कूल में होता है, वाइट बोर्ड नहीं ब्लैक बोर्ड के लिए जो चौक यूज़ होता है, चूने का ही मिलकर बना होता है, कैल्शियम होती है, कैल्शियम कार्बोनेट। तो आप उसको जब पानी में डालते हो तो देखें वो एकदम से खुरना शुरू हो जाता है, वो पानी के अंदर जाना। तो एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ कि आपकी हड्डियाँ इस तरीके से खुरना शुरू हो जाती हैं। अगर ये आपकी बोन्स हैं तो बोन्स के अंदर का जो कैल्शियम है वो ब्लड में आना शुरू हो जाएगा और आपकी जो बोन्स होंगी वो पहले क्या होंगी, सॉफ्ट होंगी, सॉफ्ट होने के बाद वो ब्रिटल हो जाएंगी। ब्रिटल का मतलब होता है कि वो टूट फूट का शिकार हो जाएंगी। बेसिकली बेटा हड्डी है ना कैल्शियम से मिलकर बनी हुई है, हड्डी कैल्शियम जब तक थी तो वो सख्त थी, अब जो ही कैल्शियम ख़त्म हुआ तो वो क्या होता है, वो भुरभुरी हो जाती है और ज़रा सा भी झटका जो होता है वो फ्रैक्चर लगने का या टूटने का ख़तरा, तो बोन्स जो होती हैं वो ब्रिटल हो जाती हैं, टूट फूट का शिकार हो जाती हैं। कब? अगर Parathyroid Hormone आपकी बॉडी में ज़्यादा हो जाए। तो बच्चों ये आप देख लीजिए कि ये जो हार्मोन्स है, मैं पढ़ाने से पहले ही ये बताया था आप लोगों को एंडोक्राइन सिस्टम में कि जितना हमारा इंपॉर्टेंट हमारा ब्रेन है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हार्मोन्स हैं, क्योंकि ज़रा सा इनका हार्मोनल इम्बैलेंस हो तो बॉडी कहाँ की कहाँ पहुँच जाती है। अब आप देखिए कि ज़रा सी अगर Parathyroid Hormone की ज़्यादती हुई है तो Parathyroid Hormone की ज़्यादती से हड्डियाँ कमज़ोर होने लगी हैं, क्योंकि हड्डियों का सारा का सारा जो कैल्शियम है वो खून में शामिल होना शुरू हो गया। ठीक है, इसके ऑपोजिट आ जाता है हमारे पास अगर Parathyroid Hormone की जो है वो डेफिशिएंसी हो जाए। अगर तो Parathyroid Hormone की कमी हो जाए तो ऑटोमेटिकली जो कैल्शियम का लेवल है ब्लड के अंदर वो क्या हो जाता है, डिक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि Parathyroid Hormone कम हो रहा है तो कैल्शियम का लेवल जो होता है वो ब्लड में डिक्रीज़ होना शुरू हो जाता है। बेटा जब कैल्शियम का लेवल ब्लड में डिक्रीज़ होता है, ये जो ब्लड होता है with low level of calcium जब ब्रेन तक जाता है तो ब्रेन थोड़ा सा जो होता है वो एबनॉर्मल तौर पे जो होता है वो एक्ट करना शुरू कर देता है और एक डिजीज़ हो जाती है जिसको टेटनी कहा जाता है।
जिसको उर्दू में आप जिस्म की अकड़न भी कह सकते हो, टेटनी की जो होती है वो डिजीज़ हो जाती है। जब हमारे पास Parathyroid Hormone की जो है वो डिफिशेंसी हो रही है, इसकी कमी से जो हमारा जो ब्रेन होता है वो सेंसलेस हो जाता है थोड़ा सा, या आप ये समझिए कि ब्रेन को समझ नहीं आती कि बॉडी को किस तरीके से मैसेज देना है। हम लोग पढ़ चुके हुए हैं कि ब्रेन बॉडी को मैसेज किस तरीके से कन्वे करता है अपने न्यूरॉन्स के ज़रिए, ठीक है। तो न्यूरॉन्स थोड़े से ज़्यादा एक्साइट हो जाते हैं, वो मसल्स को, आपकी बॉडी के मसल्स क्या हमारे जिस्म का जो गोश्त है उनको जल्दी जल्दी मैसेज देना शुरू हो जाते हैं। तो हमारे मसल्स जो होते हैं वो उनमें ट्विचिंग स्टार्ट हो जाती है। अभी बताती हूँ टेटनी के सारे सिम्टम। तो ये बेसिकली क्यों होता है हमारे पास, जिससे अकड़ना शुरू हो जाता है। टेटनी तो वो डिजीज़ है जो कि मैंने सुना हुआ है कि आ, लोगों की जो बॉडी होती है बहुत ज़्यादा हार्ड और स्टिफ हो जाती है, सख्त हो जाती है, जिसम अकड़ जाता है, खुदा ना खास्ता अल्टीमेटली डेथ भी हो सकती है। जैसे तीर कमान जैसी, जैसे बॉडी की वो पैसे बन जाती है। तीर कमान आप लोगों ने देखा होगा कुछ इस तरह का होता है ना, इस तरह जिसमें तीर लग, ये इस तरीके से बॉडी मतलब अकड़ जाती है तो टेढ़ी हो जाती है, अकड़ जाता है जिसम, किस वजह से? Parathyroid Hormone की कमी की वजह से, ठीक है। तो जो टेटनी है या टेटनी जो डिजीज़ है जिसमें जिस्म की अकड़न होती है, इसमें बेसिकली इसके क्या सिम्टम्स हैं जो कि आपकी बुक में भी मेंशन है। टेटनी जो डिजीज़ है जिसमें हमारे पास सबसे पहले कैल्शियम का लेवल कम हो रहा है, तो इसकी वजह से सबसे पहले जो होता है वो फ्लेक्शन स्टार्ट हो जाता है हमारे पास, किस चीज़ का, रिस्ट का और आर्म, रिस्ट का और एंकल वगैरह का। बेसिकली बेटा ये जो आपकी कलाई वगैरह, रिस्ट आपकी कलाई को कहते हैं, और जो एंकल होता है आपके पाँव का जो टखना होता है, ये फ्लेक्शन का मतलब होता है मुड़ जाना, मुड़ जाते हैं अजीब तरीके से, मतलब बिल्कुल अकड़ जाते हैं, और फ्लेक्शन का मतलब होता है मुड़ जाते हैं। इसके अलावा आपके मसल्स में क्रैम्प्स पड़ना शुरू हो जाते हैं, क्रैम्प्स कहते हैं कि दर्द होना शुरू हो जाती है, और कन्वल्जन स्टार्ट हो जाती है। बेसिकली कन्वल्जन का मतलब होता है बेसिकली बच्चों के हमारे पास झटके लगना शुरू हो जाते हैं, झटके फिट्स पड़ना जिसको कहते हैं कि फिट पड़ा है, दौरा पड़ा है, वो स्टार्ट हो जाता है। ये सारा का सारा क्यों हो रहा था? क्योंकि हमारे पास मसल्स में ट्विचिंग हो रही थी। मसल्स ट्विचिंग का मतलब होता है कि जिस्म आहिस्ता आहिस्ता या मसल्स जो है वो गोश्त आहिस्ता आहिस्ता करना शुरू हो रहा है, क्रैम्प्स पड़ते हैं, दर्द शुरू हो जाती है और कन्वल्जन होते हैं, झटके लगते हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से होता है। और ये जो आपके आर्म और एंकल वगैरह, ये सॉरी रिस्ट वगैरह जो होती है, कलाई जो होती है, ये बिल्कुल मुड़ जाती है, हाथ पाँव मुड़ जाते हैं, अकड़ जाता है जिस्म जिसको कहते हैं। और बच्चों ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से होता है कि Parathyroid Hormone की बॉडी में कमी हो रही है। Parathyroid Hormone जब कम हो रहा है तो ब्लड में कैल्शियम का लेवल कम हो रहा है, ब्लड में कैल्शियम का लेवल इतना कम हो जाता है जिसकी वजह से आपका ब्रेन सेंसलेस हो जाता है, ब्रेन सही तरीके से बॉडी के मसल्स को मैसेज नहीं कन्वे कर रहा होता, जिसकी वजह से टेटनी जैसी डिजीज़ हो जाती है, ठीक है। तो इन हार्मोनल बैलेंस का आपकी बॉडी में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हार्मोन्स जो होते हैं ये अगर ज़रा से भी इम्बैलेंस हो जाए तो बॉडी पूरी की पूरी जो होती है ह्यूमन बॉडी उससे अफेक्ट हो सकती है, ठीक है। आज का हमारा यही टॉपिक था, हम लोगों ने Parathyroid Gland डिस्कस करना था, डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट ग्लैंड को डिस्कस करेंगे। I hope कि आप लोगों को आज का टॉपिक समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।